नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 24 August 2020 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। तीन इश्यूज आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम आर्टिकल डिस्कस करेंगे इंडिया और नेपाल रिलेशंस के बारे में। देखो, पिछले हफ्ते एक आर्टिकल हमने डिस्कस किया था इंडिया नेपाल रिलेशंस के बारे में। वो आर्टिकल लिखा गया था कनक मणि दीक्षित के द्वारा, जो नेपाल के फेमस जर्नलिस्ट हैं। उस आर्टिकल में हमने नेपाल का पर्सपेक्टिव डिस्कस किया था बाउंड्री डिस्प्यूट के बारे में। और आज का ये जो आर्टिकल है श्याम सरन ने लिखा है, और इस आर्टिकल में आपको पिछले हफ्ते के आर्टिकल के आर्टिकल में जो आर्ग्यूमेंट्स थे उनके काउंटर आर्ग्यूमेंट्स आपको देखने को मिलेंगे। श्याम सरन बोलते हैं कि नेपाल का जो पर्सपेक्टिव है बाउंड्री डिस्प्यूट के बारे में वो क्यों गलत है। तो अच्छा आर्टिकल है और इसको आप रिलेट कीजिए पिछले हफ्ते के आर्टिकल से। उसके बाद दूसरा आर्टिकल हम यहाँ पर वुमेन हेल्थ से संबंधित डिस्कस करेंगे। तीसरे नंबर पे रशिया के द्वारा जो वैक्सीन बनाई गई है स्पुतनिक फिफ्थ, इसके बारे में हम आर्टिकल डिस्कस करेंगे। बट इस आर्टिकल की स्लाइड्स प्रिपेयर नहीं हो पाई। और सबसे लास्ट में हम आर्टिकल डिस्कस करेंगे, क्वेश्चन डिस्कस करेंगे एथिक्स का। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल इंडिया और नेपाल रिलेशंस के बारे में है। आप जनरल स्टडी पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये आर्टिकल श्याम सरन के द्वारा लिखा गया है। कंटेक्स्ट देखो, आपको पता है पिछले कई महीनों से इंडिया और नेपाल के रिलेशंस में तनाव है एक बाउंड्री डिस्प्यूट के कारण। ये जो ट्रायंगल है इंडिया नेपाल बॉर्डर पर, एक कोने पे लिम्पियाधुरा, दूसरे कोने पे कालापानी और तीसरे कोने पे लिपुलेख, इस ट्रायंगल पर नेपाल के द्वारा क्लेम किया जा रहा है। नेपाल का कहना है 1816 की जो सुगौली ट्रीटी है उसके अनुसार काली रिवर के वेस्ट में जो एरिया है उस पर नेपाली किंगडम का कोई क्लेम नहीं होगा, लेकिन काली रिवर के ईस्ट में जो एरिया है वो नेपाल का होगा। अब देखो, ये काली रिवर है, नेपाल का ये मानना है अगर हमें काली रिवर का ओरिजिन देखना है तो हमें काली रिवर की सबसे लंबी जो ट्रिब्यूटरी है उसका ओरिजिन देखना होगा। मान लीजिए ये काली रिवर की सबसे लंबी ट्रिब्यूटरी है, ये काली रिवर में यहां से मिलती है, तो नेपाल के अनुसार एक्चुअल में इसे काली रिवर का पार्ट ही माना जाएगा। काली रिवर यहां से ओरिजिन नहीं होती, काली रिवर का ओरिजिन हम यहां से मानेंगे क्योंकि ये भी काली रिवर की ट्रिब्यूटरी है। तो ये सारा जो एरिया है ये नेपाल के पास आना चाहिए। ये पूरा जो एरिया है ऑलमोस्ट 400 स्क्वायर किलोमीटर का है। इससे पहले देखो इंडिया नेपाल बॉर्डर पर दो एरियाज को लेकर डिस्प्यूट था, एक सुस्ता और एक ये काला पानी। ये तो बिल्कुल छोटा सा डिस्प्यूट था काला पानी रीजन को लेके 35 स्क्वायर किलोमीटर का। बट अब नेपाल ने जो नया मैप अडोप्ट किया है उसमें उन्होंने इस सारे एरिया को अपने मैप में दिखाया है और ये टोटल एरिया 400 स्क्वायर किलोमीटर का है। शुरुआत में इस आर्टिकल में कहा जाता है, देखो वैसे रिश्तों में तनाव था, लेकिन अच्छी बात यह हुई 15 अगस्त को नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली ने भारत के प्रधानमंत्री को फ़ोन किया और इंडिपेंडेंस डे की शुभकामनाएं दी। ये एक बहुत अच्छा मूव था नेपाल की तरफ से। इसके बाद 17 अगस्त को India Nepal joint project monitoring committee की भी मीटिंग ऑर्गेनाइज हुई, जिसमें इंडिया के एम्बेसडर और नेपाल के फॉरेन सेक्रेटरी ने हिस्सा लिया। अब आने वाले दिनों में इंडिया नेपाल जॉइंट कमीशन की भी मीटिंग ऑर्गेनाइज होगी। अक्टूबर में वर्चुअली ये मीटिंग कंडक्ट हो सकती है, जिसमें दोनों देशों के विदेश मंत्री भाग लेंगे। बट क्वेश्चन ये उठता है, बाउंड्री डिस्प्यूट को सुलझाने को लेके क्या दोनों देशों के फॉरेन सेक्रेटरीज की आपस में मीटिंग जल्द ही ऑर्गेनाइज होगी या फिर नहीं होगी? इसके बाद राइटर के द्वारा आर्ग्यूमेंट्स रखे जाते हैं। नेपाल ने अपना जो यूनिलेटरली मैप चेंज किया है ये एक गलत प्रेसिडेंट सेट करेगा। फ्यूचर में हमारे दूसरे नेबरिंग कंट्रीज के द्वारा भी ऐसा ही किया जा सकता है। अगर देखो दोनों देशों के फॉरेन सेक्रेटरीज की आपस में मुलाकात होती है बाउंड्री डिस्प्यूट को डिस्कस करने के लिए, तो इंडिया सिर्फ देखो 35 स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया जिसको लेके पहले डिस्प्यूट था सिर्फ उसी को डिस्कस करें। ये 400 स्क्वायर किलोमीटर का ये पूरा जो ट्रायंगल है इसको लेके इंडिया कोई बातचीत ना करे, क्योंकि अगर ऐसा इंडिया करता है कल को हमारे बाकी जो नेबरिंग कंट्रीज हैं, फॉर एग्जांपल पाकिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, श्रीलंका, ये भी ऐसा ही कर सकते हैं। इवन चाइना यूनिलेटरली वो अपना मैप चेंज कर देंगे और फिर इंडिया को डिस्कस करना पड़ेगा बाउंड्री डिस्प्यूट को, उस एरिया को भी जिसको लेके मैप चेंज किया गया है पड़ोसी देश के द्वारा। तो इसलिए इंडिया को अपने बॉर्डर्स को मैनेज करना मुश्किल हो जाएगा अगर इंडिया उस एरिया को भी डिस्कस करता है टेबल पर जो नेपाल ने यूनिलेटरली पिछले कुछ दिनों में अपने मैप में शामिल किया है। राइटर कहते हैं देखो पिछले 100 सालों में इंडिया और नेपाल के बीच लगभग सारा जो बॉर्डर है वो एक्सेप्टेड है, सिर्फ दो जगहों को छोड़ के, जैसा हमने डिस्कस किया, एक सुस्ता एक काला पानी। बट 100 सालों बाद अब नेपाल के द्वारा ये क्लेम करना ये ट्रायंगल वाला 400 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया हमारा है, ये देखो अपने आप में हास्यास्पद है। नेपाल ने हालांकि पुराने डॉक्यूमेंट्स रखे हैं, लेकिन उन डॉक्यूमेंट्स पर एक तो देखो डिबेट हो सकती है और अभी सौ सालों बाद उन डॉक्यूमेंट्स को रखने का कोई औचित्य बनता नहीं है। इवन ऐसे तो इंडिया पाकिस्तान को बोल सकता है कि रेड क्लिफ जिसने बॉर्डर डिवाइड किया था इंडिया और पाकिस्तान के बीच, उसके अनुसार ये गांव हमारे पास आना चाहिए। इंडिया बांग्लादेश भी फिर से रीनेगोशिएट कर सकते हैं ब्रिटिश इरा की ट्रीटीज़ के, भाई कैसे ट्रीटी साइन हुई थी उस दौरान ये गांव हमारे पास आने चाहिए। ऐसे तो देखो सभी देशों के बीच जो बॉर्डर है उस पर इंस्टेबिलिटी पैदा हो जाएगी। आप 200-300 साल पुराने किसी डॉक्यूमेंट को लेके आते हो और बोलते हो कि ये डॉक्यूमेंट सही है और इसलिए अब ये हमारे पास आना चाहिए, ऐसा नहीं होता। ऐसे तो बॉर्डर्स में बहुत इंस्टेबिलिटी पैदा हो जाएगी। कनक मणि दीक्षित ने जो आर्टिकल लिखा था पिछले हफ्ते, उसके अनुसार 1816 की जो सुगौली ट्रीटी थी उसके अनुसार काली रिवर के वेस्ट वाला एरिया इंडिया का और ईस्ट वाला एरिया नेपाल का। चलो मान भी लेते हैं कि काली रिवर का ओरिजिन हम ये मानेंगे, ये वाला जो है हम मान लेते हैं कि चलो ये है काली रिवर का ओरिजिन। लेकिन भैया आप पिछले 100 सालों से क्या कर रहे थे? 1960 में इंडिया और चाइना के बीच एग्रीमेंट साइन होता है और उस इस पूरे एरिया को इंडिया में माना जाता है, चाइना ने भी माना है, तब आपने कुछ नहीं बोला। उसके बाद 1959 के आसपास क्या हुआ था, 17 गांव में इंडियन फोर्सेस तैनात थी और नेपाल के प्रधानमंत्री ने कहा था कि इंडियन फोर्सेस इन 17 गांवों से चली जाएं। आपने तब भी नहीं बोला कि ये जो एरिया है ये हमारे पास आएगा और इंडियन फोर्सेस जो हैं वो यहां से चली जाएं, उन्होंने उस समय भी नहीं बोला था। मतलब पिछले 100 सालों से कभी आपने कंसर्न्स रेज नहीं किए कि ये जो एरिया है वो हमारे पास आना चाहिए। और कनक मणि दीक्षित जिन्होंने पिछले हफ्ते आर्टिकल लिखा था, उनका ये कहना कि उस समय इंडिया और चाइना के बीच डिस्प्यूट था तो हम नहीं चाहते थे कि इंडिया को नाराज करें, इंडिया के लिए ये सेंसिटिव इशू था, जबकि देखो ये झूठ है। श्याम सरन के अनुसार उस समय चाइना के सामने नंबर बनाने के लिए, मतलब चाइना का विश्वास जीतने के लिए ही नेपाल के प्रधानमंत्री ने इंडिया को कहा था कि इन 17 विलेजेस से आप अपनी फोर्सेस लेके चले जाइए। तो कनक मणि दीक्षित का ये कहना कि हमने उस वक्त इंडिया को इसलिए नहीं कहा था कि लड़ाई चल रही थी इंडिया और चाइना के बीच, जबकि इन्होंने चाइना का विश्वास जीतने के लिए इंडिया को बोला था कि आप 17 विलेजेस से अपनी फोर्सेस लेकर चली जाइए। और कनक मणि दीक्षित का ये कहना कि 1816 की जो सुगौली ट्रीटी है वो फाइनल है, उसके बाद हम कुछ नहीं मानेंगे। अरे भैया ऐसे तो फिर पाकिस्तान भी इंडिया के अंदर आना चाहिए, आप उसको भी नहीं मानोगे। बहुत कुछ चेंज हो चुका है सुगौली ट्रीटी के बाद। सुगौली ट्रीटी के बाद क्या हुआ था, अठारह में जो हमारा फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस था उसमें नेपाली किंगडम ने ब्रिटिश फोर्सेस का साथ दिया था।
उसके बाद ब्रिटिश ब्रिटिशर्स जो थे वो बहुत ज़्यादा खुश थे नेपाल से। आप तब भी बोल सकते थे कि ये एरिया जो है हमारे पास आएगा, आपने तब भी नहीं बोला। मतलब उसके बाद से ही जो ब्रिटिश सर्वेयर्स थे उन्होंने कितनी बार सर्वे कंडक्ट किया और उन्होंने हर बार इस एरिया को अपने पास ही दिखाया, यानी इंडिया के पास दिखाया। आपने कभी भी इस पर कंसर्न्स रेज नहीं किए, लेकिन आज आप बोलते हो कि ये एरिया हमारे पास आएगा। लास्ट में श्याम शरण के द्वारा ये बोला जाता है, देखो इस प्रकार से अगर आप हिस्ट्री को सिलेक्टिवली यूज करोगे अपने वेस्टेड इंटरेस्ट को सर्व करने के लिए, टेरिटोरियल क्लेम्स के लिए, तो इससे नुकसान ही होगा। इससे एक पेंडोरा बॉक्स खुल जाएगा और पता नहीं बॉर्डर पर कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स निकल के आएंगे और फिर से आप उनको लेके बातचीत स्टार्ट करोगे तो रिश्तों में खटास ही आएगी। लेकिन राइटर कहते हैं, मैं कनक मणि दीक्षित की एक बात से इत्तेफाक रखता हूं कि इंडिया और नेपाल के बीच जो रिलेशंस हैं वो बहुत स्ट्रोंग है, मतलब पीपल टू पीपल टाइज बहुत ज़्यादा स्ट्रोंग हैं और दोनों देशों की सरकारों में अगर खटास आई, तनाव आया, तो ये तनाव पीपल टू पीपल टाइज को अंडरमाइन नहीं कर सका। आज भी इंडिया और नेपाल के लोगों के बीच जो रिश्ते हैं बहुत मजबूत हैं और दोनों देशों को प्रयास करना चाहिए ये रिश्ते हमेशा ही स्ट्रोंग बने रहें। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया इंडिया नेपाल रिलेशंस के बारे में। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल वुमेन हेल्थ से संबंधित है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। शुरुआत में आर्टिकल में कहा जाता है, काफ़ी सारी रिपोर्ट्स सामने आई जिनमें कहा गया महिलाएं देखो उन वर्गों में शामिल हैं, उन सेक्शंस में शामिल हैं जिन पर कोविड नाइन्टीन की महामारी का सबसे ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिला। अब कुछ और रिपोर्ट्स सामने आई हैं जिनके अनुसार कोविड नाइन्टीन की महामारी के कारण जो लॉकडाउन लगा, इस लॉकडाउन की वजह से लाखों महिलाएं ऐसी हैं जो कॉन्ट्रासेप्टिव्स को एक्सेस नहीं कर पाई, एबॉर्शन सर्विसेज को अवेल नहीं कर पाई या फिर दूसरी मेडिकल सर्विसेज को अवेल नहीं कर पाई। मैरीन स्टोप्स इंटरनेशनल, ये एक जर्नल है, इसके रिसेंट एस्टिमेट के अनुसार दो मिलियन यानी बीस लाख महिलाएं ऐसी हैं जो जनवरी और जून के बीच मेडिकल सर्विसेज को एक्सेस नहीं कर पाई और बीस लाख में से तेरह लाख तो देखो अकेली इंडिया में हैं। इसके अलावा यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड के एस्टिमेशन के अनुसार अगर देखो लॉकडाउन छः और महीने तक एक्सटेंड होता है तो 114 low and middle income countries में 47 मिलियन महिलाएं ऐसी होंगी जो कॉन्ट्रासेप्टिव, मॉडर्न कॉन्ट्रासेप्टिव्स का इस्तेमाल नहीं कर सकेंगी और सात मिलियन एडिशनल अनइंटेंडेड प्रेगनेंसीज देखने को मिलेंगी। ये एस्टिमेशन है यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड का। अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन ये आया होगा, ये कैसे पॉसिबल है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन की महामारी के दौरान सरकार ने, न सिर्फ इंडिया की सरकार ने बल्कि विभिन्न देशों की सरकारों ने एसेंशियल सर्विसेज को तो अलाउ किया था, बट देखो रीजंस और भी काफ़ी हैं। सबसे पहला रीज़न है ट्रांसपोर्टेशन पूरी तरह से ठप था, इस वजह से मेडिकल सर्विसेज को अवेल नहीं कर पाई महिलाएं। दूसरा, जो लोकल क्लिनिक्स थे वो भी बंद पड़े थे। बहुत सारे डॉक्टर्स ऐसे थे जो महामारी के डर से अपना क्लिनिक खोल ही नहीं रहे थे। तीसरा, कोविड नाइन्टीन की महामारी की वजह से ऑलमोस्ट सारा जो स्टाफ था वो कोविड नाइन्टीन की महामारी से निपटने में लग गया। मतलब ज़्यादा रिसोर्सेज, ज़्यादा मेडिकल रिसोर्सेज सरकारों ने एलोकेट कर दिए इस महामारी से निपटने में। तो बाकी जो हेल्थ एरियाज थे वो एक प्रकार से इग्नोर हो गए और काफ़ी सारी जगहों पर मेडिकल एबॉर्शन जो ड्रग्स हैं उनकी भी कमी देखने को मिली फार्मेसीज में। लास्ट में कंक्लूजन में आर्टिकल में कहा जाता है, एमएसआई की स्टडी के अनुसार हमारे देश में कॉन्ट्रासेप्टिव सर्विसेज की आवश्यकता काफ़ी ज़्यादा है। तीन में से एक महिला कॉन्ट्रासेप्टिव एडवाइस को अवेल करती है। तो हम ये नहीं अफोर्ड कर सकते कि महामारी के दौरान ये जो सर्विसेज हैं वो पूरी तरह से ठप हो जाएं। अगर सरकार महिलाओं के रिप्रोडक्टिव राइट्स को प्रोटेक्ट करना चाहती है तो सरकार जिन महिलाओं की आवश्यकता है उनको अनइंटरप्टेड एबॉर्शन की सर्विसेज प्रोवाइड कराए। कॉन्ट्रासेप्टिव सर्विसेज से संबंधित अगर काउंसलिंग करवाना चाहती हैं महिलाएं तो ये सर्विस प्रोवाइड की जाए। कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइसेस या फिर दूसरी जो केयर सर्विसेज हैं उनको भी प्रोवाइड करें उन महिलाओं को जो इन सर्विसेज को अवेल करना चाहती हैं। इसके अलावा अगर कहीं कहीं पर कुछ इशू है तो टेलीमेडिसिन की सर्विसेज का एक्सपेंशन हो सकता है कि नीडी महिलाएं जो हैं वो फ़ोन पर या फिर इंटरनेट के माध्यम से डॉक्टर से संपर्क करें और उनकी एडवाइस लें। इसके अलावा लोकल क्लिनिक्स जो बंद पड़े हैं महामारी के कारण उनको इंसेंटिव दिया जा सकता है कि आप अपना क्लिनिक ओपन कीजिए। और अगर ड्रग की सप्लाई में कहीं पर भी डिसरप्शन आया है तो सरकार इस पर ध्यान दे, किसी, किसी भी जगह पर कॉन्ट्रासेप्टिव ड्रग्स की कमी नहीं होनी चाहिए। तो ये सारे सजेशंस राइटर देते हैं। इन सब सजेशंस को फॉलो करके सरकार महिलाओं के रिप्रोडक्टिव राइट्स को सेफगार्ड कर सकती हैं। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल रशिया के द्वारा डेवलप की गई वैक्सीन से संबंधित है जिसका नाम है स्पुतनिक फिफ्थ। रशिया का दावा है कोविड नाइन्टीन के इलाज के लिए हमने इस वैक्सीन को डेवलप किया है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, जो एक्सपर्ट्स हैं, बिल्कुल साइंटिस्ट हैं, उनको तो ये पता है कि रशिया ने कैसे इतने जल्दी वैक्सीन को डेवलप किया है, लेकिन जो आम आदमी हैं, आम लोग हैं, उनको नहीं पता है। तो हम इस आर्टिकल में जानते हैं कि रशिया ने आखिरकार किया क्या है। देखो, किसी भी वैक्सीन को डेवलप करने के लिए एक्सपेरिमेंट टेस्ट जो होते हैं, जिन्हें क्लिनिकल ट्रायल्स कहा जाता है, वो तीन फेज में होते हैं। पहले फेज में क्या होता है, ये देखा जाता है कि जिस वैक्सीन को डेवलप किया गया है क्या इसके बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट तो नहीं है। ऑलमोस्ट हंड्रेड्स लोगों पर या फिर उससे कुछ कम लोगों पर ये ट्रायल्स कंडक्ट किए जाते हैं। ये फेस वन में होता है। फेस वन में फोकस होता है ये देखना क्या ड्रग के कोई बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट्स हैं या फिर नहीं हैं। अगर देखो साइड इफेक्ट होंगे तो, तो फिर अगले फेसेस में टेस्ट किया ही नहीं जाएगा। उसके बाद सेकंड फेस जो फिर से हंड्रेड्स लोगों पर होता है और इसमें वैक्सीन की इफेक्टिवनेस को मेजर किया जाता है। भाई ड्रग कितनी एफिशिएंट है, वास्तव में बीमारी को खत्म कर पाएगी या फिर नहीं कर पाएगी। और तीसरे फेस में क्या होता है, तीसरा फेस देखो सबसे ज्यादा बड़ा होता है, हजारों लोगों पर वैक्सीन को टेस्ट किया जाता है। और कैसे, कैसे होता है ये टेस्ट तीसरे फेस में, जैसे लोगों को दो ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया गया, ग्रुप ए, ग्रुप वन और ग्रुप सेकंड। ग्रुप वन के लोगों को कुछ अल्टरनेटिव मेडिसिन दी जाएगी या फिर एक सिंपल मेडिसिन दे दी जाएगी जिसका कोई असर नहीं होगा, और जिस वैक्सीन को टेस्ट करना है वो वैक्सीन दी जाएगी ग्रुप सेकंड के लोगों को, और बाद में मेजर किया जाएगा ग्रुप वन के जो लोग हैं उन पर उनकी कैसी परफॉर्मेंस है, और ग्रुप सेकंड के लोग जिनको एक्चुअल में वो वैक्सीन दी गई है जिसका टेस्ट चल रहा है उन पर क्या असर हुआ है वैक्सीन का और उनका अभी हेल्थ स्टेटस क्या है। इसे कहा जाता है रैंडमाइज्ड क्लिनिकल ट्रायल, मतलब रैंडम रूप से पूरे ट्रायल्स कंडक्ट किए हैं। ये तीसरे फेज में होता है जिसमें हजारों लोगों पर एक साथ वैक्सीन को टेस्ट किया जाता है। और चौथे फेज में क्या होता है, मार्केटिंग के बाद भी सर्विलियंस की जाती है कि वैक्सीन अब लोगों को दी जा रही है, लोगों पर क्या असर हो रहा है वैक्सीन का, और डेटा इकट्ठा करके वैक्सीन में फर्दर इंप्रूवमेंट लाने की कोशिश होती है। अब इस पूरी प्रोसेस में देखो 12 से लेके 18 महीनों का वक्त लगना सामान्य सी बात है। रशिया ने क्या किया, दो महीने के अंदर अंदर सारी प्रोसेस निपटा दी। इन्होंने तीसरा फेज तो कंडक्ट किया ही नहीं, जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है। देखो दूसरे फेज से तीसरे फेज में जाते वक्त ऑलमोस्ट अट्ठावन परसेंट वैक्सीन ही पहुंच पाती हैं और 42% के आसपास वैक्सीन एलिमिनेट हो जाती हैं दूसरे से तीसरे फेज में जाते वक्त। बट रशिया ने तीसरा फेज तो कंडक्ट किया ही नहीं, सिर्फ दो फेज ही कंडक्ट किए क्लिनिकल ट्रायल्स के, और वो भी सिर्फ छिहत्तर लोगों पर कंडक्ट किया टेस्ट। जबकि ऑक्सफोर्ड वैक्सीन जो वैक्सीन की रेस में सबसे ज्यादा आगे चल रही है, सिर्फ पहले और दूसरे फेज में ही ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की जो वैक्सीन है, इन्होंने ऑलमोस्ट एक लाख छिहत्तर हजार लोगों पर वैक्सीन को टेस्ट किया। तो आप सोच के देखिए रशिया ने किस प्रकार से जो स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है उसे इग्नोर कर दिया है। इवन देखो एक सर्वे के अनुसार खुद रशिया के बहुत सारे डॉक्टर्स ऐसे हैं जिनको रशिया के द्वारा डेवलप की गई वैक्सीन पर विश्वास नहीं है। इवन यूएसए ने तो ये भी कह दिया कि हम रशिया की वैक्सीन बंदर को भी ना दें। ये बात देखो सच है, रशिया ने बहुत ज़्यादा जल्दबाजी की है। इवन हमारे देश में भी एक बार आपको याद होगा आईसीएमआर ने ऐसा कहा था कि 15 अगस्त को वैक्सीन लॉन्च करनी है, आप जल्दी जल्दी ट्रायल्स कंडक्ट कीजिए। उसके बाद बहुत सारे साइंटिस्ट ने और ड्रग मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज ने कहा था कि ऐसा मत कीजिए, ऐसे तो इंडिया की बेइज्जती हो जाएगी, बल्कि कल को इंडिया की द्वारा डेवलप की गई वैक्सीन पर लोग विश्वास नहीं करेंगे, तो आप ऐसा बिल्कुल मत कीजिए। तो सरकार ने उसके बाद बिल्कुल जल्दबाजी नहीं की। अब हम प्रॉपर स्टैंडर्ड्स के हिसाब से ही चल रहे हैं और बड़े स्केल पे क्लिनिकल ट्रायल्स हम कंडक्ट कर रहे हैं। आर्टिकल में यह भी कहा जाता है, देखो रशिया को बल्कि इससे नुकसान होगा। रशिया एक प्रकार से वैक्सीन नेशनलिज्म की पॉलिसी अपना रहा है, अपने देशों की जनता को दिखाना चाहता है कि देखो हमने वैक्सीन को जल्दी डेवलप कर दिया, लेकिन प्रॉपर प्रोटोकॉल ही नहीं फॉलो किया इन्होंने। देखो वो बात अलग है, हो सकता है आगे जाके रशिया की यही वैक्सीन सफल साबित हो जाए, बट स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल्स को फॉलो करना तो जरूरी है ना। विश्वास लोगों का खराब हो जाता है ऐसे आप जल्दबाजी में वैक्सीन्स अगर क्रिएट करते हो, और इसका सीधा सीधा इंपैक्ट क्या होगा फिर, जैसे बहुत से लोगों में आपने देखा होगा कि पोलियो को वैक्सीन वो लेते नहीं है, उनको डर लगता है कि पोलियो की वैक्सीन लेने से शरीर को नुकसान पहुंच जाएगा, इनफर्टिलिटी आ जाएगी आगे जाके। उसी प्रकार से इस प्रकार से आप जल्दबाजी में वैक्सीन अगर क्रिएट करोगे ना, लोग वैक्सीन को लेंगे ही नहीं, उन्हें लगेगा कि जल्दबाजी में वैक्सीन बना दी गई है, इसको लेंगे तो शरीर को नुकसान हो जाएगा। और रशिया को कम से कम देखो ये तो सोचना चाहिए कि कोविड नाइन्टीन की जो मार्केट है वो इतनी बड़ी है, आज के समय में आपकी वैक्सीन को कौन खरीदेगा अगर आप स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल्स को इग्नोर करके अगर वैक्सीन डेवलप करने की कोशिश करोगे। इसके साथ साथ आर्टिकल में एक बात यह भी बोली जाती है, देखो पहले ऐसा हो चुका है, मीजल्स के लिए एक वैक्सीन डेवलप की गई थी, लेकिन उससे नुकसान ज़्यादा हो गया, इसलिए वो वैक्सीन, उस वैक्सीन को अप्रूवल दिया ही नहीं गया। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया रशिया के द्वारा डेवलप की गई वैक्सीन के बारे में। अब लास्ट में एथिक्स का एक छोटा सा सेक्शन देख लेते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चंस की। जीएस पेपर वन का है पहला question, explain the process of resolving ethical dilemmas in public administration. 150 words में आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है। बताओ क्या लिखोगे आप इस क्वेश्चन के आंसर में।
देखो, सबसे पहले आप एथिकल डायलेमा के बारे में बताओगे। एथिकल डायलेमा आखिरकार होता क्या है? ये नीचे यहाँ पर डेफिनेशन दी हुई है एथिकल डायलेमा की। Ethical dilemma is a problem in decision making process between two possible options, neither of which is absolute acceptable from an ethical perspective. Ethical dilemma देखो एक ऐसी प्रॉब्लम है डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में जिसमें आपको दो ऑप्शंस में से एक डिसीजन लेना होता है, लेकिन दोनों में से कोई भी जो ऑप्शन है वो एब्सोल्युटली एक्सेप्टेबल नहीं है एथिकल पर्सपेक्टिव से। मैं आपको एग्जांपल की सहायता से बताता हूं। आप डीएम बन चुके हो, मान लीजिए आपको एक स्कीम इंप्लीमेंट करनी है जिसमें फ्री हाउस दिया जाता है जो शेड्यूल कास्ट के बीपीएल परिवार हैं। अब देखो, सर्वे के दौरान आपको पता लगता है एक बूढ़ा दंपति जो अभी फिलहाल किराए पर रहता है, थोड़ी बहुत पेंशन आती है, और जो मैन है बूढ़े दंपति में उसको किसी प्रकार का डिजीज है, तो थोड़े बहुत पैसे कहीं संस्था से मिलते हैं, बहुत खर्च किराए में भी हो जाता है। हालांकि देखो बीपीएल फैमिली से संबंध रखता है ये परिवार, लेकिन शेड्यूल कास्ट से संबंध नहीं रखता है, इसलिए सरकार की जो स्कीम है उसका लाभ इस दंपति को नहीं मिल सकता। लेकिन आपको सिचुएशन देख के ये लगता है कि ये जो दंपति है बहुत ज़्यादा डिजर्विंग है सरकार की तरफ से घर प्राप्त करने के लिए। तो यहाँ पे देखो आपके सामने एथिकल डिलेमा है, आप प्रोसेस को कॉम्प्रोमाइज़ कर नहीं सकते, आपको रूल के हिसाब से चलना होगा, लेकिन वास्तव में स्कीम की जो इंटेंशंस हैं, आपको पता है स्कीम की इंटेंशंस इस प्रकार के लोगों की हेल्प करने के लिए है। तो आप बताइए कौन सा ऑप्शन चूज करोगे? इन दोनों में से कोई भी जो ऑप्शन है वो एब्सोल्युटली एक्सेप्टेबल नहीं है एथिकल पर्सपेक्टिव से। तो ये है एथिकल डिलेमा। एथिकल डिलेमास को सोल्व करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, अदरवाइज पॉलिसी पैरालिसिस आ जाता है। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में एथिकल डायलेमास कम से कम आने चाहिए पर्सनल्स को, अदरवाइज ये प्रशासन के लिए अच्छा नहीं होता। प्रशासन का देखो मेन काम होता है सोसाइटी को सर्व करना। प्रशासन सोसाइटी को सर्व अच्छे से नहीं कर पाता जब जो एम्प्लॉयज़ हैं वो एथिकल डायलेमास का सामना करते हैं। तो क्वेश्चन ये उठता है कैसे एथिकल डायलेमास को सोल्व किया जा सकता है। कुछ स्टेप्स जो लिए जा सकते हैं वो देखो इस प्रकार से हैं। Code of ethics and code of conduct को अच्छे से डिफाइन करना। अगर पब्लिक एम्प्लॉयज़ के सामने एथिकल डायलेमा आता है तो उनको हिदायत दी जा सकती है कि आप डिसीजन लीजिए कॉन्स्टिट्यूशनल स्टैंडर्ड्स के हिसाब से, या फिर नेक्स्ट पॉइंट्स में आप काफ़ी सारे और स्टैंडर्ड्स के बारे में लिख सकते हो। जैसे गांधी की जो फिलोसफी है, गांधी कहते हैं जब भी आपको किसी डिसीजन लेने में परेशानी हो तो आप उस व्यक्ति का चेहरा याद कीजिए जो सबसे गरीब हो, जो आपने देखा हो, और आप ये सोचिए आपका लिया गया जो डिसीजन है उस पर्सन की किस प्रकार से हेल्प करेगा। आप लॉ ऑफ लीगैलिटी के बारे में लिख सकते हो, जैसे लॉज जो हैं वो और ज़्यादा क्लियर होने चाहिए। जो थ्योरीज अभी तक हम डिस्कस कर चुके हैं इनके बारे में आप लिख सकते हो, जैसे यूटिलिटेरियन अप्रोच, डोंटोलॉजी थ्योरी या फिर टीलियोलॉजिकल थ्योरी। आप ये भी कह सकते हो कि इंटरनेशनल कन्वेंशंस का सहारा लिया जा सकता है एथिकल डायलेमास को सोल्व करने के लिए। पब्लिक एम्प्लॉयज़ की जो अकाउंटेबिलिटी है वो और ज़्यादा इंक्रीज की जा सकती है। सिविल सोसाइटी को एम्पावर किया जा सकता है। तो ये सब स्टेप्स लिए जा सकते हैं एथिकल डायलेमास को पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में रिजोल्व करने के लिए। लास्ट में कंक्लूजन में आप लिख सकते हो, देखो एथिकल डायलेमास डिपेंड करता है लॉज पे, तो लॉ मेकिंग प्रोसेस में इस प्रकार के कानून बनाए जाएं कि पब्लिक एम्प्लॉयज़ को कम से कम एथिकल डायलेमास का सामना करना पड़े। जैसे वही एग्जांपल मान लीजिए, उस डीएम को पता लगता है कि एक बूढ़ा दंपति शेड्यूल कास्ट से नहीं है लेकिन डिजर्विंग है, तो लॉ बनाते वक्त, स्कीम डिफाइन करते वक्त ये पहले से इनविजन करना चाहिए कि इस प्रकार की सिचुएशन आ सकती है। तो इस प्रकार की सिचुएशन को टैकल करने के लिए भी एक मैकेनिज्म होना चाहिए कि डीएम अपनी तरफ से रेकमेंड कर सके किसी दूसरे कास्ट के पर्सन को भी इस स्कीम का लाभ देने के लिए, लेकिन कुछ कंडीशंस को पूरा करना जरूरी हो। मतलब पहले से इस प्रकार की सिचुएशन को सोचा जा सकता हो तो कितना अच्छा हो। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। आज हमने तीन इश्यूज डिस्कस किए। Thank you, thank you very much for discussion.